Hello friends, welcome to royal study. दोस्तों आज के स्टूडियो में मध्य प्रदेश स्पेशली वीडियो रहेगा सामान्य ज्ञान का। देखिए हम टॉपिक वाइज सीरीज भी स्टार्ट आपके लिए की थी हमने, और करंट अफेयर की वीडियोस भी लेकर आए थे, और जो भी चीज़ें हुई है मध्य प्रदेश में सभी के वीडियोस आपको रेगुलर यहाँ पर जो है चैनल पर मिलने वाले हैं। तो देखिए जितनी भी चीज़ें हम कवर कर चुके हैं उनसे रिलेटेड ये आपका टेस्ट रहेगा, प्रैक्टिस सेट इसको मान लीजिएगा या फिर टेस्ट मान लीजिएगा, जिससे आप अपनी तैयारी को जांच सकते हैं कि आप कितने जो है आ, कितनी तैयारी आप कर चुके हैं। उस हिसाब से आपके लिए 50 क्वेश्चन लेकर आए, और ये जो क्वेश्चन है मीडियम लेवल के, मॉडरेट लेवल के, यानी आपका जो एग्जाम में पैटर्न आता है सेम जो क्वेश्चन है आपको देखने को इस वीडियो में मिलेंगे। तो 50 प्रश्न रहेंगे, और आप वीडियो के अंत में कमेंट करके जरूर से बताइएगा कि 50 में से आपके कितने क्वेश्चन जो है सही हुए हैं। ये आप जरूर से कमेंट में लिख के बताइएगा वीडियो पूरा देखने के बाद में। क्लियर है? और सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे मध्य प्रदेश के। ये वीडियो स्पेशली रहेगा मध्य प्रदेश पीएससी, mp police और mp jail prahari के एग्जाम के लिए। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं थोड़े से और देखिए मध्य प्रदेश एक साल का पूरा करंट अफेयर मिल जाएगा चैनल पर, आपको प्लेलिस्ट जाकर चेक कर लीजिएगा। अभी अभी वीडियो भी आया है mp current अफेयर का, उसको भी आप जाकर देख लीजिएगा। इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, स्पेशली करंट अफेयर का भी आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, उसको भी आप जाके ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जेल प्रहरी के लिए बेस्ट टेस्ट सीरीज मिल रही है, जिससे सर्वश्रेष्ठ तैयारी इसकी कर सकते हैं। इसके अलावा mp si और कांस्टेबल की भी सर्वश्रेष्ठ तैयारी यहाँ से आप कर सकते हैं, और इस पर पचास परसेंट तक की पूरी छूट चल रही है अभी। और यहाँ पर अगर इस छूट का अगर आप फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो आपको हमारे कूपन कोड यूज करने होंगे R Y J U five zero, इनको यूज करते से ही पचास परसेंट तक का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर जो है फर्स्ट क्वेश्चन आपका निकल निकल कर आ रहा है, और ये जो क्वेश्चन लिया गया है हमने पहले एक पार्ट में डिस्कस किया था मध्य प्रदेश के जो महल है उनके बारे में। तो देखिए मध्य प्रदेश का जो महल वाला वीडियो है वो नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिएगा, काफ़ी सारी चीज़ें हम क्लियर कर चुके हैं और सौ से अधिक क्वेश्चन उनके बारे में कवर भी कर चुके हैं एक ही वीडियो में, तो उसको आप जरूर से जाके देख लीजिएगा। वहीं से क्वेश्चन निकल कर आ रहा है, रिक्तिस्तान का गुलाब बाग भारत का सबसे बड़ा गुलाब बाग है। तो यहाँ पर आपको रिक्तिस्तान की पूर्ति करनी है कि इसमें क्या आपका आएगा, और ये जो क्वेश्चन है उस महल वाले वीडियो से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका निकल कर आ रहा है, किस बाघ अभ्यारण्य में एक किला एवं संस्कृत शिलालेख एवं गुफा मंदिर है? तो ये जो है किस बाघ अभ्यारण्य में है, आप कमेंट करके जरूर से बताइएगा। और इस वीडियो का जो है राइट आंसर आपको नीचे कमेंट करना है, अगर आपको नहीं पता है तो कमेंट करके जो भी आपको उचित लगे वो बता सकते हैं। बाकी इसका जो राइट आंसर है आपको वीडियो देखते रहेगा, पता चल जाएगा।
तो फाइनली आइए अब हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं हमारा, किस मध्य भारतीय शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? तो देखिए ये जो है कौन है, ये है आपके यशवंत राव होलकर। यशवंत राव होलकर जो है इनको भारतीय शासक ये हैं और भारत भारत का इनको नेपोलियन बोला जाता है। तो ये भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, मध्य भारतीय शासक ये हैं। तो बी ऑप्शन यहाँ से आपका बिल्कुल करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट है आपका, सन 1660 में उड़ान सिंह ने किस शहर की स्थापना की? तो देखिए उड़ान सिंह ने की थी 1660 में किस शहर की स्थापना इन्होंने की थी? तो इन्होंने की थी मध्य प्रदेश के सागर की। सागर की स्थापना की थी उड़ान सिंह के द्वारा 1660 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल शासक का मुकुंदपुर में जन्म हुआ है? और देखिए मुकुंदपुर जो आता है ये मध्य प्रदेश के सतना में आता है, सतना जिले में मुकुंदपुर, जहाँ पर व्हाइट टाइगर सफारी है, उससे रिलेटेड भी व्हाइट टाइगर सफारी से रिलेटेड भी आपको आगे क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो ये यहाँ पर जो जन्म हुआ है मुकुंदपुर सतना में, ये किस मुगल शासक का हुआ है ये आपको कमेंट करके बताना है। और देखिए यहाँ पर जो आपका सही जवाब रहेगा वो आप बता दीजिएगा, हम आपको फिर बता देते हैं। तो बिल्कुल इसका करेक्ट आपका आंसर रहेगा अकबर द्वितीय। अकबर जो द्वितीय है इनका जन्म हुआ है मध्य प्रदेश के मुकुंदपुर सतना में। और आपको बता देते मध्य प्रदेश के जो पेशवा बाजीराव द्वितीय है इनका जन्म कहाँ पर हुआ है? तो इनका जन्म हुआ है धार के किले में। धार के किले के अंदर इनका जन्म हुआ है पांचवा पेशवा बाजीराव द्वितीय का। और ये हम महल वाला जो वीडियो डिस्कस किया था हमने, करीबन सौ से अधिक क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं एक ही वीडियो में, तो उसमें हमने सारी चीज़ें आपको इनसे रिलेटेड भी बताई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक रंग महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है? तो लोक रंग महोत्सव जो आयोजित किया जाता है ये मध्य प्रदेश के भोपाल में किया जाता है। देखिए गाइस, हम यहाँ पर जो है मध्य प्रदेश के जो जितने भी मेले हैं पूरे क्लियर कर चुके हैं, उनसे रिलेटेड सौ क्वेश्चन लगा चुके हैं एक ही वीडियो में, आप जाकर देख लीजिएगा, आपको वीडियो मिल जाएगा। इसके अलावा उसमें हमने लोक रंग महोत्सव, लोक रंजन महोत्सव, जितने महोत्सव है वो भी क्लियर किए, तो वहाँ पर भी आपको इसमें के क्वेश्चन मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, वीर महल कहाँ स्थित है? तो देखिए यहाँ पर आप जल्दी से अपना कमेंट जो है आपको जो भी उचित आंसर लगे वो आप लगाते चलिएगा, फिर हम आपको बता देते हैं और लास्ट में आपको जो है कितने आपके आंसर सही हुए वो आपको कमेंट करके बताना है। वीर महल कहाँ पर है? तो वीर महल है मध्य प्रदेश के दतिया में, यानी सी ऑप्शन यहाँ से आपका करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? तो मध्य प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त थे पी वी दीक्षित। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा। पी वी दीक्षित जो है मध्य प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, बाघ गुफाओं की चित्रकारी कौन से सत, जो है शताब्दियों की है? तो बाघ की जो गुफाएं हैं ये मध्य प्रदेश के धार जिले में है, ध्यान रखिएगा थोड़ा सा। और ये किस शताब्दी की है? तो ये है पाँचवीं से आठवीं सातवीं शताब्दी के बीच की, पाँचवीं से सातवीं शताब्दी के बीच की ये है। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से आपका सही रहेगा। मध्य प्रदेश के किस स्थान को राजा कार्तवीर्य अर्जुन की राजधानी के नाम से जाना जाता है? और ये जो है ये स्थान है महेश्वर। महेश्वर जो है इसको राजा कार्तवीर्य अर्जुन की राजधानी के नाम से जाना जाता है या रूप में जाना जाता है, तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। प्रसिद्ध पर्यटन स्थल बंदर कूदनी कहाँ स्थित है? आयुब के आपने बंदर कूदनी के बारे में तो सुना होगा, और ये जो है मध्य प्रदेश के जबलपुर में है, तो जबलपुर यहाँ से आपका करेक्ट आंसर रहेगा। मध्य प्रदेश में जो बड़नगर है इसमें अनिल माधव दवे का जन्म हुआ था, जो कि जन्म इनसे रिलेटेड थे, बड़नगर से थे ये अनिल माधव दवे, जिनका कुछ टाइम पहले जो है निधन हो चुका है, जिनका निधन हुआ था, और वो भारत के कौन से मंत्री थे ये आपको बताना है। तो इसका जो सही जवाब रहेगा वो रहेगा पर्यावरण वन जलवायु परिवर्तन मंत्रालय इनके पास था, यानी सी ऑप्शन यहाँ से आपका करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बाघ अभ्यारण्य में चरणगंगा नदी प्रवाह होती है? तो चरणगंगा नदी का जो प्रवाह होता है वो किस बाघ अभ्यारण्य में होता है? इसका करेक्ट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी बांधवगढ़, यानी सी ऑप्शन यहाँ से आपका करेक्ट है। मध्य प्रदेश सरकार ने किस संस्था के साथ खुशी सूचकांक को विकसित करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? और ये किए हैं आईआईटी खड़गपुर के साथ, तो आईआईटी खड़गपुर जो है बिल्कुल करेक्ट रहेगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने जो कुछ क्वेश्चन लिए हैं वो करंट के लिए, और करंट कौन सा 2020 का करंट नहीं लिया है, 2020 का तो स्पेशली हमने आपको करवा दिया है, और अभी जनवरी से जुलाई दिसंबर तक का पार्ट फर्स्ट आ चुका है, आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा जाके, उसमें भी हमने काफ़ी सी सारी चीज़ें 2020 के करंट अफेयर के बारे में डिस्कस की है। बाकी मंथली वाइज वीडियो भी आपको मिलेगी। तो हम जो है 2020 का करंट इसमें ऐड नहीं किया है, हमने किया है कि 2020 का तो आपको वीडियो मिल रहा है उसमें मिल जाएगा, बाकी जो पुराना करंट अफेयर है ना, जैसे कि 2017 हो गया, 16 हो गया, ये भी करंट अफेयर मध्य प्रदेश के एग्जाम में पूछ लिया जाता है 2-3 नंबर के, तो वो हम आपको करवा देते हैं जो मोस्ट आईएमपी हैं, तो उसी को ध्यान में रखते हुए ये वीडियो जो है स्पेशली आपके लिए डिज़ाइन किया है। नेक्स्ट है, राखी की चुनौती किसकी रचना है? तो राखी की जो चुनौती है ये सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना है। बी ऑप्शन यहाँ से आपका करेक्ट रहेगा।
कौन दो बार का विशेष ओलंपिक पदक विजेता है जो मध्य प्रदेश का निवासी है? और इनका नाम है सीता साहू। सीता साहू याद रखिएगा। देखिए सीता साहू जो है ये दौड़ से रिलेटेड है। और यहाँ पर अगर हम बात करें ये जो कि इन्होंने कब जीता था ओलंपिक पदक, तो देखिए एथेंस ओलंपिक जो है 2011 का, उसमें ये पदक हासिल इन्होंने किया था। सीता साहू नाम आप इनका याद रखिएगा। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? और ये आपको हो सकता है कि सभी को पता हो, पता क्या हो आप सभी को पता होना चाहिए, तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसका सही जवाब आपका रहेगा पंडित रविशंकर शुक्ल। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कंदरिया महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका भी आप सभी को पता ही है, ये मध्य प्रदेश के खजुराहो में है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ से आपका क्लियर है। जबलपुर में कौन सा स्टेडियम है? तो देखिए सभी स्टेडियम का नाम आपको पता होना चाहिए, कौन सा स्टेडियम कहाँ पर है। बात करें तात्या टोपे स्टेडियम की, तो ये मध्य प्रदेश के भोपाल में है। रविशंकर स्टेडियम जो है मध्य प्रदेश के जबलपुर में है। और जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम जो है मध्य प्रदेश के इंदौर में। और इसके अलावा ठाकुर रणमत सिंह जो स्टेडियम है मध्य प्रदेश के रीवा में है। तो इनके बारे में भी थोड़ा सा डिटेल आप याद रखिएगा, क्योंकि कई बार आपके एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। मध्य प्रदेश किस सदी में दिल्ली सल्तनत के नियंत्रण में आया था? तो मध्य प्रदेश जो आया था ये तेरहवीं ईस्वी में आया था। तेरहवीं जो कि शताब्दी जो थी, सदी थी, उसमें दिल्ली के नियंत्रण में ही आ गया था। तो यहाँ पर आपका तेरहवीं शताब्दी सही जवाब रहेगा। कैलाश सत्यार्थी का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ है? और ये जो हुआ है इनका जन्म मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में हुआ है। ये नोबल विजेता ही हैं, नोबल पुरस्कार प्राप्त करता ही हैं और इनका जो संबंध है बचपन बचाओ आंदोलन से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है? और ये आर्टिकल जो है वो है आपके 243 फर्स्ट जहाँ। तो यहाँ पर आप सी ऑप्शन थोड़ा सा याद रख सकते हैं। मध्य प्रदेश के किस जिले में विश्व स्तर का हथियार उत्पादन इकाई का उद्घाटन हुआ है? और ये जो हुआ है भिंड में हुआ है। भिंड का जो मालनपुर है औद्योगिक केंद्र जो है मध्य प्रदेश भिंड का, वहाँ पर ये जो है विश्व का हथियार उत्पादन इकाई का उद्घाटन हुआ है मालनपुर भिंड में। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन करेक्ट रहेगा। मराठी क्षेत्र को पृथक कर मध्य प्रदेश राज्य की स्थापना किस वर्ष में की गई? तो इसकी स्थापना की गई 1956 में, 1956 में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका निकल कर आ रहा है, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा प्रसिद्ध तुलसी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो देखिए तुलसी पुरस्कार जो दिया जाता है ये लोक कला के लिए दिया जाता है। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रहेगा। जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश का जनघनत्व आपको बताना है, जिसका सही जवाब आपका रहेगा 236 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर।
उन्नीस सौ चौरासी में घटी भोपाल गैस त्रासदी के कारण भोपाल के कितने वार्डों को गैस प्रभावित घोषित किया गया? इसका करेक्ट आंसर आपका रहेगा 36 वार्ड को। और देखिए यहाँ पर कुछ और डिटेल आपके लिए निकल कर आ रही है। उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी, तीन चार दिसंबर को ये हुई थी घटना। और इसमें मिथाइल आइसोसाइनाइड जो गैस थी एम आई सी जिसको शॉर्ट में बोला जाता है, उसका यहाँ पर रिसाव हुआ था। और 1948 की ये बात है, और जिसमें जो है एक फैक्ट्री थी यहाँ पर भोपाल में जिसमें गैस त्रासदी हुई थी और मिथाइल आइसोसाइनाइड एमआईसी गैस रिसाव हुई थी। छत्तीस वार्डों को जो है यहाँ पर गैस प्रभावित घोषित किया गया था। तो थोड़ी सी डिटेल आप जरूर से याद इसके बारे में रखिएगा, क्योंकि एक दो क्वेश्चन यहाँ से पूछे भी जाते हैं। मध्य प्रदेश में कितने केंद्रीय विश्वविद्यालय मौजूद है? तो मध्य प्रदेश में टोटल दो केंद्रीय विश्वविद्यालय मौजूद है। एक है आपका डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय जो कि सागर में है, और दूसरा है आपका इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजाति महाविद्यालय सॉरी विश्वविद्यालय, और ये कहाँ पर है? ये मध्य प्रदेश के अमरकंटक में है। तो ये थोड़ी सी डिटेल आप याद रख सकते हैं। प्रसिद्ध गणितज्ञ नरेंद्र करमाकर का जन्म कहाँ हुआ? तो देखिए करमकर यहाँ पर लिखा है और कहीं आपको कर्माकर भी देखने को मिलेगा, तो ध्यान रखिएगा। और इनका जो जन्म हुआ है मध्य प्रदेश के कहाँ पर हुआ है? तो इनका जन्म मध्य प्रदेश के ग्वालियर में हुआ है। प्रसिद्ध गणितज्ञ ये है नरेंद्र कर्माकर। डी ऑप्शन यहाँ से आपका सही जवाब रहेगा। और ये जो क्वेश्चन है आपकी प्रीवियस ईयर कांस्टेबल की एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। इंदौर में आयोजित भारतीय फुटबॉल लीग किस वर्ष हुआ? और ये जो हुआ है 2013 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian Institute of Science Education and Research स्थित है, ये कहाँ पर है? तो ये भोपाल में स्थित है। और देखिए जितने भी मतलब मध्य प्रदेश के जितने भी रिसर्च हैं या फिर मुख्यालय आप बोल लीजिएगा या फिर संस्थान आप बोल लीजिएगा, उनका अगर आप स्पेशली वीडियो चाहते हैं, जैसे कि हम आपको पता ही है कि पचास क्वेश्चन सौ क्वेश्चन से कम तो हम किसी भी सीरीज़ में नहीं कर रहे, तो अगर आप चाहते हैं सौ क्वेश्चन की या पचास क्वेश्चन की सीरीज़, तो स्पेशली आप बता दीजिए कमेंट करके, हम आपके लिए संगठन या फिर जो आपके रिसर्च रिसर्च सेंटर है, जैसे जितने भी है एमपी के, पूरे एक ही वीडियो में कवर कर देंगे, जिससे आपको भटकना नहीं पड़ेगा, पूरा डेटा एक साथ मिल जाएगा, अच्छे से आप नोट्स बना सकते हैं और याद भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ये आपका भोपाल इसका सही जवाब रहेगा। कौन सी वनस्पति अधिकतर कान्हा नेशनल पार्क में पाई जाती है? और ये वनस्पति है साल के वृक्ष, ये कान्हा में ही अधिकतर देखने को मिलती हैं। बी ऑप्शन करेक्ट यहाँ से आपका रहेगा। कान्हा के शुभंकर भूरसिंह the Barasingha Bhur Singh the Barasingha के साथ आए व्यंग चित्रकार का नाम क्या है? और इनका नाम है रोहन चक्रवर्ती। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन करेक्ट रहेगा।
मध्य प्रदेश के किस शहर को भारत का आयुध केंद्र कहा जाता है? तो भारत का जो आयुध केंद्र बोला जाता है वो मध्य प्रदेश के जबलपुर को बोला जाता है। डी ऑप्शन जबलपुर करेक्ट रहेगा। मध्य प्रदेश में दुनिया का पहला व्हाइट टाइगर सफारी कहाँ स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश के सतना में है और सतना का जो मुकुंदपुर है व्हाइट टाइगर सफारी यहीं पर है। तो याद रखिएगा मुकुंदपुर व्हाइट टाइगर सफारी नाम से ही क्लियर है, जैसे ही आप नाम लेंगे मुकुंदपुर तो अपने आप याद आ जाएगा व्हाइट टाइगर सफारी। मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश के कौन से स्थान को मध्य प्रदेश का डेट्रॉइट कहा जाता है? तो ये कहा जाता है मध्य प्रदेश के पीतमपुर को। पीतमपुर कहाँ पर आता है? तो ये धार जिले में आता है पीतमपुर, याद रखिएगा, क्लियर है। और जो है इसको मध्य प्रदेश का डेट्रॉइट बोला जाता है। इंदौर में जन्मे बदरुद्दीन जलालुद्दीन जलालुद्दीन काजी जो है इनका नाम है और इनको किस नाम से ये ज़्यादा विख्यात है? तो देखिए बदरुद्दीन जलालुद्दीन काजी इनका नाम है और इनका एक और नाम है, वो नाम आपको बताना है। तो इनका दूसरा नाम है जॉनी वाकर। ये इंदौर में जन्मे हैं, इंदौर के ये हैं और हास्य कलाकार ये हैं। तो इनके बारे में थोड़े से डिटेल याद रखिएगा। बाकी स्पेशली हम बॉलीवुड की जितनी भी पर्सनैलिटी है वो मध्य प्रदेश से पूरे के ऊपर एक स्पेशली वीडियो बना चुके हैं, आप देखना चाहे तो देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। पांडव गुफा कहाँ का पर्यटन स्थल है? तो पांडव गुफा जो पर्यटन स्थल है ये पंचमढ़ी का है। सी ऑप्शन यहाँ से आपका सही रहेगा। मध्य प्रदेश क्षेत्रफल के अनुसार देश का कौन सा स्थान है? तो ये है दूसरा। नेक्स्ट है महर्षि पाणिनि संस्कृत विश्वविद्यालय उज्जैन में कब स्थापित किया गया? तो ये जो स्थापित किया गया था 2008 में किया गया था। इसके बारे में याद रखिएगा 2008 में इसकी स्थापना की गई थी। आदेश श्रीवास्तव संगीत निर्देशक है। इनका जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म हुआ था मध्य प्रदेश के जबलपुर में, यानी आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट रहेगा। शहद उत्पादन के लिए मध्य प्रदेश का कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो शहद उत्पादन के लिए मध्य प्रदेश का मुरैना जिला जो है प्रसिद्ध है, काफ़ी चर्चा में है। और देखिए मध्य प्रदेश के जितने भी जिले हैं, पूरे बावन जिले वर्तमान में हैं मध्य प्रदेश के, उन सभी के ऊपर स्पेशली वीडियो बना चुके हैं। पूरी बावन वीडियो आपको मिल जाएगी, प्लेलिस्ट जाके चेक कर लीजिएगा आप एमपी के जिले या फिर डिस्ट्रिक्ट ऑफ एमपी प्लेलिस्ट आपको मिलेगी, उसमें पूरे बावन जिले के बारे में स्पेशली फैक्ट डिस्कस किए चुके हैं, जैसा कि यहाँ पर आपको क्वेश्चन देखने को मिला है। तो ये इतने जितने भी क्वेश्चन आते हैं इस टाइप के पूरे हम डिस्कस कर चुके हैं। आप उन डिस्ट्रिक्ट वाइज वीडियो को जरूर से जाके देखिएगा, आपके आधे से ज़्यादा क्वेश्चन तो वहीं से क्लियर हो जाएंगे।
मध्य प्रदेश के विश्व धरोहर स्थल हैं कौन कौन से हैं? तो सांची, भीमबेटका और आपका खजुराहो। तो उपरोक्त तीन, उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी, तो आपका उपरोक्त सभी जो है डी ऑप्शन सही जवाब रहेगा। होशंगाबाद प्रतिभूति कार, कागज कारखाना कब स्थापित किया गया? ये मध्य प्रदेश के होशंगाबाद में, नाम से ही क्लियर हो गया है। इसको स्थापित किया गया था 1967 में। First option 1967 is right answer रहेगा। चिंताहरण गणेश मंदिर एवं श्री रानी सती दादी जी का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश के आगर मालवा में है, आगर मालवा। और देखिए अभी हाल ही में चर्चा में है आगर मालवा में जो एशिया का एशिया का पहला गो अभ्यारण्य है वो काफ़ी चर्चा में है इस टाइम पर, क्योंकि मध्य प्रदेश में जो गायों को लेकर काफ़ी सख्ती बरती जा रही है एमपी गवर्नमेंट के द्वारा, तो उसको लेकर चर्चा में है आगर मालवा का पहला गो अभ्यारण्य। याद रखिएगा एशिया का पहला गो अभ्यारण्य है, इसलिए भी ये काफ़ी ज़्यादा आईएमपी हो जाता है। इसके बारे में थोड़ी सी याद भी आप रखिएगा। बाकी जैसे ही इसके बारे में कुछ इफेक्ट आते हैं, एमपी जो गवर्नमेंट है कुछ डिसीजन लेती है, उसके बाद में स्पेशली वीडियो भी आपको इसके ऊपर मिल जाएगा। किस वर्ष मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री चार दिन की सिंगापुर की यात्रा पर गए थे? तो ये कब गए थे? ये गए थे 2016 में, यानी बी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही जवाब रहेगा। किस स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर ने 2010 में वनडे में 200 रनों की पहली पारी खेली थी? ये खेली थी इन्होंने कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम में, जो कि ग्वालियर में है, और आपको याद भी रखना है। क्लियर है? तो इन्होंने 2010 में खेली थी वनडे में 200 रनों की पहली पारी इन्होंने खेली थी सचिन तेंदुलकर ने कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम में, जो कि ग्वालियर में आपका है। किस जिले से चंबल नदी का उद्गम होता है? चंबल नदी का उद्गम होता है मध्य प्रदेश के इंदौर से। इंदौर, यहाँ पर देखिए इंदौर से कई सारी वैसे नदियाँ निकलती है, बट इंदौर का जो महू है, महू यहाँ पर एक जानापाव पहाड़ी है, यहाँ से होता है चंबल नदी का उद्गम। इसके अलावा इंदौर से इंदौर की जो काकरी बल्डी है, इस तरह शिप्रा नदी का उद्गम भी होता है। तो आप थोड़ा सा कंफ्यूज ना रहिएगा, आप थोड़े से ध्यान भी रखिएगा, फैक्टर याद रखिएगा, क्योंकि आपका महू आता है ये भी इंदौर में आता है और ये यहीं से निकलती है चंबल नदी भी। वर्ष 2015 में किसने 322 किलोमीटर साइकिल पर खड़े होकर लगातार चलाकर गिनीज बुक में अपना नाम दर्ज कराया? तो इन्होंने 2015 में इंदौर में और 322 किलोमीटर तक साइकिल पर खड़े होकर लगातार चलाकर जो है इन्होंने गिनीज बुक में अपना नाम दर्ज करवाया और इनका नाम है रत्नेश पांडे। खड़े होकर इन्होंने साइकिल चलाया है 322 किलोमीटर।
2015 में ये रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है, तो याद रखिएगा काफ़ी ज़्यादा आईएमपी है। मध्य प्रदेश में कौन से स्थान यानी जिनको स्पेशल इकोनॉमिक जोन बोला जाता है, सेज और स्पेशल इकोनॉमिक जोन, ये यहाँ कहाँ और कहाँ पर है मध्य प्रदेश में? तो ये एक तो आपका जबलपुर में है और दूसरा आपका इंदौर में है। इंदौर जबलपुर करेक्ट रहेंगे, यानी केवल ए और बी सही आपका रहेगा, डी ऑप्शन। मध्य प्रदेश के किस संभाग में सर्वाधिक संख्या में जिले हैं? तो देखिए मध्य प्रदेश में सबसे अधिक किस संभाग में जिले हैं? तो ये आपके हैं यहाँ पर इंदौर में, क्योंकि यहाँ पर आपका उज्जैन में भी कम है, ग्वालियर और सागर में भी कम है, सबसे अधिक है इंदौर में। तो डी ऑप्शन आपका सही जवाब रहेगा। किस बाघ अभ्यारण्य में एक किला एवं संस्कृत शिलालेख एवं गुफा है, जो कि हमने क्वेश्चन ऑफ द डे में आपसे पूछा है, इसका सही जवाब आपका रहेगा बांधवगढ़ अभ्यारण्य। ये कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के उमरिया में, याद रखिएगा थोड़ा सा। इसके अलावा कान्हा जो है ये मध्य प्रदेश के मंडला में, माधव जो है मध्य प्रदेश के शिवपुरी में, सतपुड़ा जो है होशंगाबाद में है। तो इनके बारे में थोड़ी सी चीज़ें भी आप याद रखते चलेंगे तो आपको आगे हेल्प होगी। फ्रेंड्स यहाँ पर हम टॉप 50 प्लस क्वेश्चन डिस्कस किए। आई होप कि आपको पता चल चुका होगा कि कितना स्कोर आप कर चुके हैं। कमेंट करके बता दीजिएगा कितना स्कोर किए, ताकि हमें भी पता चले कि आप कितनी तैयारी कर चुके और कितनी आपको करनी चाहिए, उसी हिसाब से आपको वीडियो प्रोवाइड करें। और अगर आप और कोई भी वीडियो चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर से बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे जो भी नया वीडियो है उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।